एक दो बेवकूफ यहाँ हमारे इस कमेंट बॉक्स में दिखाई दे रहे हैं, ये वो और ये वो।
आइए।
कहीं एक कहानी सुनाता हूँ।
देखो दोस्त,
एक एक लड़का था, एक लड़का था कलाकंद, उसका नाम था कलाकंद, ठीक है।
बहुत सही, ओके,
अब एक लड़का था कलाकंद चौधरी। कलाकंद चौधरी ने एक दिन निश्चय किया कि भाई अचानक बैठे बैठे कि भाई
मुंह पर ठूक देंगे।
GI exhibit or not.
अगला खाना आज जो मम्मी ने दे दिया दे दिया, अगला खाना मैं तभी खाऊंगा जब कोई लाल शर्ट पहनकर और पीली पैंट पहनकर और काले जूते पहनकर बनाएगा, और फिर और वो आदमी होना चाहिए, और फिर वो जब खाना बनाएगा फिर वो मुझे चांदी की थाली में जब वो खाना परोसेगा मैं तभी वो खाना खाऊंगा, नहीं तो नहीं खाऊंगा,
ये अलग कोई कौन से प्लेनेट पे रहता है तू?
नहीं तो नहीं खाऊंगा, और तब तक के लिए मैं मौन रहूंगा, मर जाऊंगा या खाना खाऊंगा।
अरे पगले इंसान,
इसी तरह के, और किसी को बताया नहीं उसने, मन ही मन ऐसा सोच लिया बस। तो एक बच्चा ऐसा था, ठीक है। तो होता क्या है भाई, उसकी मम्मी आई अगले दिन शाम को खाना बनाया, वो मौन व्रत में था, मम्मी ने खाना सामने रखा, उसने खाया नहीं, सो गया।
अरे बोले ठीक है,
अगले दिन मम्मी ने फिर खाना बनाया, सामने रखा, सो गया, नहीं खाना खाया उसने, बोल सकता नहीं था, प्रण ले रखा था भाई ने,
आ
लेकिन उसने तो प्रण ले रखा था, लाल शर्ट, पीली पैंट, काले जूते, आदमी खाना बनाए, चांदी की थाली में परोसे, तब भाई को खाना खाना था। तो भाई ने खाना नहीं खाया। अब जब भाई ने खाना नहीं खाया, बहुत दिन हो गए, क्या हुआ, बिल्कुल दुबले पतले हो गए, और एक दिन अल्लाह को प्यारे हो गए, अल्लाह को प्यारे हो गए।
bye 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 bye.
इसी तरह से कई बच्चे ऐसे होते हैं, वो आएगा तो ही पढ़ूंगा, ये कोई और पढ़ाएगा तो नहीं पढ़ूंगा, तो ऐसे बच्चे पढ़ते नहीं हैं। बाबा, हमारी समझ में नहीं आ रहा, हमारी कुछ समझ में नहीं आ रहा, सिर्फ ये सिर्फ ऐसे बकवास करते रहते। आईआईटी बॉम्बे जाएगा, कबूतर साइंस मिलेगा, फिर अगले दिन एक दिन क्या होता है, ये दुबले पतले होते चले जाते हैं, और एक दिन इनका मैथ स्वर्ग सिधार जाता है, प्राण पखेरु उड़ जाते हैं, और लोग कहते हैं देखा कितना बड़ा बेवकूफ था, ये अपनी बेवकूफी बताए बिना ही चल बसते हैं।
यम
किस्मत खराब है, किस्मत खराब है।
चलो भाई आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, चलो भाई।
छह वोट, छह वोट, छह। हाँ।